Hello friends, स्वागत है आपका मेरी इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप jk bank की नेट बैंकिंग के लिए ऑनलाइन registration कर सकते हैं, यानी कि कैसे आप नेट बैंकिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस तरह के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें। देखिए, जेके net banking apply करने के दो प्रोसेस होते हैं। एक तो ऑफलाइन आपको फॉर्म फिल करना होता है, ब्रांच में जाके सबमिट करवाना होता है। इसी के साथ साथ आप ऑनलाइन भी registration कर सकते हैं जेके नेट बैंकिंग के लिए, यानी कि जम्मू कश्मीर नेट बैंकिंग के लिए। तो इसके लिए आपके पास एटीएम कार्ड होना चाहिए, डेबिट कार्ड अगर आपके पास है, और साथ ही साथ आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपके बैंक अकाउंट के साथ रजिस्टर्ड होना चाहिए। पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा, उसके लिए आपको चलना होगा कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। तो सबसे पहले आपको j&k bank की ऑफिशियल वेबसाइट को सर्च करना होगा गूगल पे, यानी कि सिंपल सर्च करना होगा jkbank.com। तो इस तरह से वेबसाइट आपकी स्क्रीन के ऊपर ओपन हो जाएगी। तो आपको सिंपली स्क्रॉल डाउन करना होगा। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा net banking login and register, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद एक नेक्स्ट पेज आपकी स्क्रीन के ऊपर ओपन होगा। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा रिटेल लॉगिन, आपको सिंपली रिटेल लॉगिन पे क्लिक कर देना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे यूजर आईडी मांगेगा। अभी आपकी यूजर आईडी जनरेट नहीं हुई होगी क्योंकि आप फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रहे हैं। तो आपको सिंपली यहाँ पे दिख रहा होगा if you don't have net banking account click here to create one। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर फिल करना होगा। अकाउंट नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करनी होगी। अगर आपके पास पैन कार्ड है वो भी आप फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सिंपली अकाउंट नंबर फिल करना होगा। तो यहाँ पे मैं अकाउंट नंबर को फिल कर दूंगा। नीचे आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को फिल कर देना होगा और सबमिट पे क्लिक कर देना होगा। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके बाद एक नेक्स्ट पेज आपकी स्क्रीन के ऊपर ओपन हो जाएगा। समटाइम्स ये जो j&K की वेबसाइट है वो डाउन रहती है, तो आप अगर आपको कोई भी एरर आता है तो आप कुछ टाइम बाद अप्लाई करें। तो अभी फिलहाल ओपन हो चुकी है वेबसाइट। तो सिंपली यहाँ पे मैं OTP को फिल कर दूंगा। तो यहाँ पे जो OTP है 398704। तो सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ये आप don't save करें, सेव करें, आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड नंबर फिल कर देना होगा। तो यहाँ पे मैं सिंपली डेबिट कार्ड नंबर को फिल कर दूंगा।
नीचे आपको एक्सपायरी डेट ये भी आपके डेबिट कार्ड पे मेंशन होगी, ये आपको यहाँ पे फिल कर देनी होगी। नेक्स्ट आपके डेबिट कार्ड का जो भी एटीएम पिन है, डेबिट कार्ड का जो भी पिन है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना होगा। और नेक्स्ट आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन पासवर्ड और ट्रांजैक्शन पासवर्ड को फिल कर देना होगा। तो सिंपली यहाँ पे मैं login password and transaction password को फिल कर दूंगा और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल, तो यहाँ पे आपकी यूजर आईडी जनरेट हो चुकी है, जैसे कि आपको स्क्रीन के ऊपर शो हो रही होगी, तो मैंने हाइड रखी हुई है। ऐसे आपकी जो ट्रांजैक्शन आईडी है वो जनरेट हो जाएगी। ट्रांजैक्शन आईडी को यहाँ से कॉपी कर दें और अपने पास इसको या इसका फोटो क्लिक करके आप अपने पास रख लें। गो टू लॉगिन पेज पे क्लिक करें। गो टू लॉगिन पेज पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे अपनी यूजर आईडी फिल करनी है और लॉगिन पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे पासवर्ड फिल करें, जो भी पासवर्ड आपने लॉगिन पासवर्ड सेट किया हुआ है वो आप यहाँ पे फिल करें और लॉगिन पे क्लिक कर दें। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सिक्योरिटी क्वेश्चंस जो हैं वो आपको फिल यानी कि कर देने होंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं कुछ सिक्योरिटी क्वेश्चंस हैं वो फिल कर दूंगा और रजिस्टर पे क्लिक कर दूंगा। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद इस तरह से एरर आएगा। ये एरर क्यों आता है? क्योंकि जो भी नेट बैंकिंग है उसकी जो registration है वो आपको लगभग 24 से 48 घंटे लगते हैं। आपकी जो आईडी है यानी कि नेट बैंकिंग है वो लॉगिन हो जाएगी। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप टोल फ्री नंबर JK bank के टोल फ्री नंबर पे कॉल करें। टोल फ्री नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आपको टोल फ्री नंबर स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा होगा 1800 8902122। तो इस नंबर पे आप कंटेक्ट कर सकते हैं अगर आपका 48 घंटे तक एक्टिवेशन नहीं होता है। 48 घंटे के बाद आप लॉगिन करेंगे तो आपकी डिटेल्स वहां पे शो होगी। अगर आपको कोई भी और प्रॉब्लम आती है तो आप डायरेक्टली इस नंबर पे कॉल करें। तो इस तरह से आप जम्मू कश्मीर बैंक की जो नेट बैंकिंग है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन, वो भी घर बैठे। बस आपके पास एटीएम कार्ड और आपका अकाउंट के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस तरह के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें।